हाय फ्रेंड्स, चलिए आज बनाते हैं आलू और चने की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही टेस्टी और पौष्टिक होती है। एक कटोरी चने से ही आपकी पूरे परिवार के लिए सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए मिक्सी में इसको डाल देते हैं और इसका बना लेते हैं अपन पेस्ट। तो ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, हमें थोड़ा ऐसा दरदरा सा ही रखना है। और बस एक कटोरी में निकाल लीजिए। देखिए एक कटोरी भर गई है पूरी। और फिर बना लेते हैं चलिए एक मसाला, जिसमें डालते हैं लाल मिर्ची पाउडर और धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार, जितना आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और फिर बस इनको मिला दीजिए अच्छे से और फिर डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसका बना देंगे अच्छे से पेस्ट। तो तब तक ये अच्छे से फूल जाएगा, तो इसको रख देते अपन साइड में। और चलिए कढ़ाई में तेल गरम हो गया है और फिर डाल देंगे जीरा, थोड़ा सा अदरक लहसुन और बस इनको हल्का सा हमें फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। और बस जो हमने चने का पेस्ट जो बनाया था उसको डाल देंगे और इसको हमें करना है फ्राई अच्छे से, जब तक कि ये अच्छे सूख ना जाए तब तक इसको भूनेंगे अच्छा। और बस भूनने के बाद देखिए इस तरह से, देखिए ये पूरा सूख गया है और थोड़ा सा और भून लेंगे और बस भूनने के बाद फिर इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। और निकालने के बाद फिर सेम कढ़ाई ले लेंगे और उसमें ही डाल देंगे तेल। और बस तेल में डाल करके फिर डाल देंगे थोड़ी सी हींग, फिर डाल देंगे जीरा, अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी अच्छे से भून लेंगे थोड़ी देर। और फिर डाल देंगे प्याज। प्याज को भी हमें अच्छा गोल्डन ब्राउन भूनना है। फिर डाल देते हैं इसमें जो अपन ने मसाला बना था उसको डाल देंगे और इसको भी भूनना है दो तीन मिनट तक। देखिए फिर डाल देते हैं आलू। और आलू को हमें थोड़ा सा ज़्यादा भूनना है क्योंकि ये थोड़ी देर में पकेंगे और चने हमारे पके हुए हैं, तो इसके लिए थोड़ा ढक करके हम भून लेंगे। भूनने के बाद फिर देखिए ये कैसे ऐसे ड्राई सा हो गया तो इसको अच्छे से अपन मैश कर लेंगे, जिससे कि ये मिक्स करने में आसानी हो जाएगी। तो बस अभी यहाँ पे अपन मिक्स कर लेते हैं ऐसे पूरा मैश करके। और बस देख लेते हैं आलूओं को। आलू देखिए अपने आधे मतलब आधे पक गए हैं। और बस इनको फिर इसमें डाल देते हैं फिर चने। ये देखिए चने को डालने के बाद फिर इसमें ही हम अभी सूख पानी नहीं डालेंगे, अभी हम ऐसे ही मैश कर देंगे जिससे कि ये जल्दी से पूरा अच्छे से मैश हो जाएगा सब्जी में। ये देखिए इस तरह से ऐसा मिला देंगे पूरा। और मिलाने के बाद फिर इसमें डाल देंगे अपन पानी। पानी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि अभी आलूओं को भी पकना है तो थोड़ा जल्दी वो सूख गाढ़ी हो जाएगी नहीं तो सब्जी, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल करके इसको मैश कर देंगे। अगर आप तो इस इस तरह से नहीं हो रहा है तो इस तरह की एक चम्मच ले लीजिए, इससे ऐसे दबा दीजिए तो अच्छे से मैश हो जाएगा पूरे चने और पूरे अच्छे से घुल जाएँगे। और बस देखिए इसको पाँच दस मिनट तक और ऐसे पकाना है जब तक कि आलू नहीं पक जाए। देखिए आलू इस तरह से पक गया है।
देखिए ऐसे, और फिर बस इसमें डाल देंगे खूब सारा भर के हरा धनिया और बस बन कर के तैयार है हमारी सब्ज़ी। और खाने के लिए बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही पौष्टिक है और एक बार ज़रूर इसको ट्राई करें और बहुत ही अच्छी लगती है हरे चने की सब्ज़ी। हाँ बस और गरम गरम रोटियों के साथ इसको परोस करके खाइए। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like, comment, share, subscribe channel को ज़रूर करना।